हेलो दोस्तों, आज की पोस्ट में हम शेर के बारे में जानकारी लेने वाले हैं। शेर को सभी लोग जानते हैं। शेर को जंगल का राजा कहा जाता है। शेर को अंग्रेजी में Lion कहा जाता है और शेरनी को अंग्रेजी में लायनेस कहा जाता है। एक मादा शेर को एक दिन में पाँच किलोग्राम मांस की जरूरत होती है। एक पुरुष को एक दिन में सात किग्रा या उससे अधिक की जरूरत होती है। शेर आमतौर पर 10 या 15 जानवरों के समूह में रहते हैं जिन्हें प्राइड्स कहा जाता है। एक वयस्क शेर की दहाड़ 8 किलोमीटर दूर तक सुनी जा सकती है। शिशु शेर का नाम शावक, मच्छर या शेरनी है। शेर भोजन के लिए शिकार पर ज्यादातर सुबह से शाम तक जाते हैं। मादा शेर पिचासी माइनस नब्बे प्रतिशत प्राइड्स शिकार करती हैं, जबकि नर शेर इलाके में गश्त करते हैं और गौरव की रक्षा करते हैं। शेर जंगल में औसतन 12 साल और 16 साल तक जीवित रहते हैं। वे 25 साल तक कैद में रहते हैं। अक्सर जंगल के राजा के रूप में जाना जाता है। ज्यादातर शेर वास्तव में सवाना या घास के मैदान में रहते हैं। गिर वन राष्ट्रीय उद्यान भारत में जंगली वन निवास शेरों की बस एक आबादी बनी हुई है। मादा शेर दो साल की उम्र तक अपने वयस्क आकार के दो तिहाई तक पहुंच जाती है। शेर इक्यासी किलोमीटर प्रति घंटा तक की रफ्तार से चलते हैं। शेर बड़े जानवरों जैसे ज़ेबरा और वाइल्ड बेस्ट का शिकार करते हैं। शेर बड़े जानवरों जैसे ज़ेबरा और वाइल्ड बेस्ट का शिकार करते हैं। शेर हमेशा से शक्ति, शक्ति और उग्रता का प्रतीक रहा है। नर शेर गौरव के क्षेत्र की रक्षा करते हैं, जबकि महिलाएं ज्यादातर शिकार करती हैं। इसके बावजूद नर पहले खाते हैं। इन राजसी बिल्लियों को निवास के नुकसान की धमकी दी जाती है। शेर को IUCN Red List of Threatened Species के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। शेर कभी पूरे अफ्रीका, एशिया और यूरोप में पाया जाता था, लेकिन अब केवल एक अपवाद के साथ अफ्रीका में मौजूद है। अंतिम शेष एशियाई शेर भारत में सासन गिर नेशनल पार्क में पाए जाते हैं, जो मुख्य रूप से प्रजातियों की रक्षा के लिए बनाया गया था। वर्तमान में पार्क में लगभग 350-400 शेर हैं। शेर की दहाड़ को पाँच मील दूर से भी सुना जा सकता है। एक शेर 50 मील प्रति घंटे की छोटी दूरी तक दौड़ सकता है और 36 फीट की छलांग लगा सकता है। भले ही शेर को कभी-कभी जंगल का राजा कहा जाता है, लेकिन यह वास्तव में केवल घास के मैदानों और मैदानों में रहता है। अभिव्यक्ति अफ्रीका और जंगलों के बीच गलत संगति से आई हो सकती है या जंगल शब्द के कम शाब्दिक अर्थ को संदर्भित कर सकती है। एक शेर दिन में 20 घंटे तक सो सकता है। शेर हमेशा से शक्ति, शक्ति और तेज का प्रतीक रहा है। जब वह चलता है तो एक शेर की एड़ी जमीन को नहीं छूती है। आंखों के विषय पर शेर के शावक नीली आंखों के साथ पैदा होते हैं जो दो से तीन महीने की उम्र में एम्बर या भूरे रंग में बदल जाते हैं।
सबसे बड़ा दहाड़, एक नर शेर की दहाड़ को पाँच मील दूर से सुना जा सकता है, किसी भी बड़ी बिल्ली की प्रजाति का सबसे बड़ा दहाड़। उनकी दहाड़ उन्हें अन्य शेरों के साथ साथ उनके क्षेत्र की घोषणा करने में मदद करती है। गर्व के क्षेत्र में सौ वर्ग मील तक शामिल हो सकते हैं। एक राष्ट्रीय प्रतीक, शेर गर्व, साहस और शक्ति के साथ जुड़े हुए हैं, जो उन्हें एक आदर्श राष्ट्रीय प्रतीक बनाते हैं। Albania, Belgium, Bulgaria, England, Ethiopia, Luxembourg, Netherland और सिंगापुर सभी शेरों को अपना राष्ट्रीय प्रतीक मानते हैं। मादाएँ जीवन के लिए एक साथ रहती हैं, मादा शेर, बहनें, जीवन भर साथ रहती हैं। उनके मादा शावक बड़े होने के बाद भी गर्व के साथ रहते हैं, लेकिन परिपक्वता तक पहुँचने के बाद नर शावकों को अपने आप ही बाहर निकल जाना चाहिए। मादाएँ जीवन के लिए एक साथ रहती हैं, मादा शेर, बहनें, जीवन भर साथ रहती हैं। मादा शेर शिकार करते हैं आमतौर पर समूहों में, जबकि नर शेर घर पर रहते हैं और गर्व से देखते हैं। हालाँकि, नर शेर सबसे पहले तब खाते हैं जब मादा शेर अपनी मार के साथ घर आती है। उनके पास कुछ पसीने की ग्रंथियाँ होती हैं, इसलिए वे दिन के दौरान आराम करके अपनी ऊर्जा का संरक्षण करते हैं और रात में अधिक ठंडा होने पर सक्रिय हो जाते हैं। औसत नर शेर का वजन लगभग 180 किलोग्राम 400 पाउंड होता है, जबकि औसत महिला शेर का वजन लगभग 130 किलोग्राम 290 पाउंड होता है। रिकॉर्ड पर सबसे भारी शेर का वजन 375 किलोग्राम 826 पाउंड था। शेर 81 प्रति घंटे 50 मील प्रति घंटे तक की गति तक पहुँच सकते हैं, लेकिन केवल सहनशक्ति की कमी के कारण कम फटने में। शेर दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी बिल्ली की प्रजाति हैं। बाघ वास्तव में उनसे बड़े हैं। एक नर शेर का मान जितना गहरा होता है, वह उतना ही बड़ा होता है। मादा शेर उन पुरुषों के साथ संभोग करना पसंद करती हैं जिनमें सबसे लंबे और सबसे गहरे माने होते हैं। अधिकांश अन्य बिल्लियों के विपरीत शेर महान तैराक होते हैं। एक शेर 36 फीट तक छलांग लगा सकता है। शेर बिल्ली परिवार का एकमात्र सदस्य है जिसकी पूंछ है। टेसल केवल अच्छा नहीं दिखता है। जब एक शेर पाँच से सात महीने का होता है तो सबसे पहले टेसेल दिखाई देता है। केवल आठ में से एक नर शेर वयस्कता में जीवित रहता है। दो साल की उम्र में अपने अभिमान से बाहर निकलने के तुरंत बाद अधिकांश शेर मर जाते हैं। 2002 में संरक्षणवादियों को बहुत आश्चर्य हुआ, एक शेरनी ने एक शिशु मृग को गोद लिया और उसकी रक्षा की। दो हफ्ते बाद एक नर शेर ने बच्चे को खा लिया जबकि शेरनी सो गई।
शेरनी डक से त्रस्त हो गई और क्रोध में घबरा कर चली गई। जैसा कि बाघ की हड्डियाँ दुर्लभ होती जा रही हैं, शिकारियों ने एशिया में पारंपरिक चिकित्सा की तीव्र मांगों को पूरा करने के लिए शेर की हड्डियों की ओर रुख किया है। एक नर शेर 10 फीट तक लंबा हो सकता है और 400-500 पाउंड वजन कर सकता है, लगभग आठ या नौ छोटे बच्चों या 50 से अधिक पालतू बिल्लियों के रूप में है। एक सदी पहले अफ्रीका में 200 शून्य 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 से अधिक शेर रहते थे। आज केवल पंद्रह हजार माइनस बत्तीस हजार ही बचे हैं। 1930 के दशक में ग्रेट डिप्रेशन के दौरान न्यूयॉर्क वासियों द्वारा प्रदर्शित गुणों को दर्शाने के लिए उनका नाम रखा गया था। The Art Institute of Chicago के बाहर दो कांस्य शेर अठारह सौ तिरानवे में इसके उद्घाटन के लिए बनाए गए थे। दक्षिण शेर अनाधिकारिक रूप से का नाम इन ए डिफेंस ऑफ डिफेंस है और उत्तरी शेर का नाम ऑन द प्रॉल है। इंसान की तुलना में शेर अंधेरे में छह गुना बेहतर देख सकते हैं। रात में उनकी आंखों के पीछे एक चिंतनशील कोटिंग चांदनी को पकड़ने में मदद करती है। उनकी आंखों के नीचे फर का एक सफ़ेद पैच होता है जो और भी अधिक प्रकाश को प्रतिबिंबित करने में मदद करता है। एक सिंहपर्णी का दंश एक छुहारे के काटने से तीस गुना अधिक मजबूत होता है। जगुआर में 2000 साई पर किसी भी बड़ी बिल्ली का सबसे मजबूत काटने का बल है। सबसे मजबूत काटने वाला जानवर 5000 साई पर नील मगरमच्छ है। ताकि शावक अपने शिकार कौशल का अभ्यास कर सके। शेर कई अलग अलग रंगों में आते हैं, जिनमें तन, भूरा, पीला और यहाँ तक कि लाल भी शामिल है। शेर औसतन गर्व के साथ दो से चालीस सदस्यों की सवारी में रहते हैं, जिसमें तेरह जानवर होते हैं। शेरों की दो जीवित प्रजातियां हैं, अफ्रीकी और एशियाई। अफ्रीकी शेरों की लगभग छह उप प्रजातियां हैं। प्रसिद्ध एमजीएम शेर का नाम लियो द Lion है और उन्नीस सौ उनतीस के बाद से इसकी हर एक फिल्म को खोला गया है। एमजीएम के प्रतिष्ठित क्षेत्र के लिए पांच अलग अलग शेरों का उपयोग किया गया है। दो साल की उम्र में एक शेर दहाड़ सकता है। एक शेरनी और नर जगुआर हाइब्रिड को एक गुड़ के रूप में जाना जाता है। यदि एक शेरनी एक नर बाघ के साथ प्रजनन करती है तो परिणामस्वरूप संकर एक टाइगॉन है। एक शेर एक नर शेर और बाघिन की संतान है। प्रत्येक के माता पिता एक ही जीनस के हैं। सबसे आम शेर अफ्रीकी शेर है और अपने तनकोट और जोर से दहाड़ते हुए वे जानवर हैं जिन्हें ज़्यादातर लोग शेर के बारे में सोचते हैं। आज हम आपको इस पोस्ट के माध्यम से शेर के बारे में रोचक तथ्य बता रहे हैं। हमें उम्मीद है कि शेर के बारे में जानकारी की इस सूची ने आपको अपने सबसे अच्छे दोस्त की सराहना की। एक नर शेर 10 फीट तक लंबा हो सकता है और 400-500 पाउंड वजन कर सकता है, लगभग आठ या नौ छोटे बच्चों या 50 से अधिक पालतू बिल्लियों के रूप में है। आशा करते हैं ये शेर के बारे में रोचक जानकारी, Lion के बारे में जानकारी आपके लिए लाभदायक हो।